श्री नाज जी गुरुजी को अलगादेश, मा भगवती को अलगादेश, राची वाले भाहिरब बाबा को अलगादेश इस वीक मैंने काफी ऐसे वीडियोज बनाए जो कि on demand थे, ऐसी साधना है जो आप लोगों को चाहिए तो एक साधना बार बार लोग वाट्स अप और यूट्यूब पे मांग रहे है अच्छा ये साधना क्या है? इनको लोगों का भविश्य जानना है या फिर किसी को देख करके उनका भूत भविश्य वर्तमान का पता लगाना है देखो इसका दो तरीका होता है ठीक है? जो इसका पहला और आसान तरीका है वो है cold reading का आप गूगल करना cold reading आप बहुत लोगों के पास जाओगे तो वो आप लोगों को बहुत तरह कई बाते बताते हैं जैसे कि आपके घर के एक दिवाल का रग निला है और उसी कमरे से समस्था शुरू हो रही है आपके left pair में कुछ दिन पहले पीडा थी आपके पेट में कुछ दिन पहले दर्द था आपका काम नहीं बन रहा है अंत में जाके आपका काम रुख जाता है ठीक है तो ऐसी जो चीजे होती है यह जनरल है हर इंसान के लाइफ में ऐसा होता है वो मैंने आपको एक वीडियो में समझाया था कि जो power of attraction है उसके चलते कैसे काम रुखता है मैं तो किसी भी अगर पैसे ना रहे तो मैं नहीं खरुद पाँगा लेकिन जब आप कुछ negative सोचते हो तो आप बिलकुल ही एकाग चित्रमन से सोचते हो कि यह चीज तो गलत हो जाएगी वो कैसे ठीक हो सकता है ऐसे कोई नहीं सोचते है तो यह जो fluctuation of thought होता है इसी के चलते किसी भी अच्छे का काम में रुकावट आती है अब आते future पे देखो clear-cut बात बता रहा हो future कोई नहीं बता सकता बतला distant future दूर का future अभी क्या होने वाला है मान के चलो दो दिन बाद तीन दिन बाद चार दिन बाद ऐसा लोग बता सकते है उसके आगे का fermentation combination आपको बताया जा सकता है कि ऐसा आपके साथ हो सकता है कर आप ऐसा कीजिएगा तो आप बच सकते है ठीक है लेकिन यह तै नहीं होता है कि आपके साथ यही होगा इसलिए गीता में प् तो वो सिर्फ एक चीज ते करके आता है और वो ते करके आता है अपनी प्रदर वो किस गर्म में और किस मा के यहां पैदा लेगा उससे उसको जो कर्म काटना है जीवन में वो कर्म ते हो जाता है आप समझ रहे बात को तो अगर कोई आपको future बताता है तो भगवान को भी future नहीं पता है हर life में हर situation में आपके life में बहु सारे option देते हैं आपके कर्म आप आपने जिस कर्म को चुना बाकी दो कर्म बढ़ा गए वो भी आपको किसी ना किसी जीवन में पूरे करना है मतलब हर तरीके का कर्म आपको करके देखना होता है लेकिन ये जो distant future है किसी का past और किसी का present जानने का दो साधना होता है उसमें एक है जैसे बहुत लोग कर्ण पिचासनी साधना करते है कर्ण पिचासनी साधना नहीं करनी चाहिए क्यों नहीं करनी चाहिए कर्ण पिचासनी साधना क्योंकि वो प्रेत य पिचाशनी का देव रूप है वारताली साधना, तो वारताली साधना का क्या कासे था है, वो भी कट पिचाशनी की तरह ही आप जब बुलाओगे, तो सामने वाले के विशह में बताईगी, यह आपका जो भी सवाल है उसका जवाब देगी, लेकिन, जो प्लस पॉइंट है व आपके आसपास कोई भी हो तो आपके मन में उसका vibrations आने लगता है, तो आप उसका mind को read कर सकते हो, आपको पता रहता है उसके आसपास क्या चल रहा है, यह जो दो साधनाएं हैं, यह मैं YouTube पे नहीं दूँगा, ठीक है, नहीं मैं यह आपको free में दूँगा, उसका कारण है, आ आप सब उसमें 11 से 200 रुपे, जो भी आप सक्चम हो वो डालना, और उसके आद मुझे मैसेज करना मेरे WhatsApp पे, आपको दोनों का डीटेल दूँगा, उसके आद आप लोग बैठ के मज़े से किसी का भी भूत वविश और वरतमान बताते हैं, आज के लिए इत्ता ही, आप